दुमका जिले के शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र में चल रहे अवैध कोयला खदान के खिलाफ प्रशासन की कार्रवाई लगातार जारी है। पहले हीरापुर बादलपाड़ा इलाके में चल रहे अवैध कोयले के सुरंगनुमा खदानों को डोजरिंग कर बंद करने की कार्रवाई प्रशासन की ओर से की गई। बता दें कि पिछले 2 सप्ताह में तीसरी बार दुमका से टीम शिकारीपाड़ा गई अवैध कोयले खदान पर कार्रवाई करने के लिए और इस बार प्रशासन के निशाने पर पंचवाहिनी इलाके में चल रहे तालाबनुमा कोयला खदान थी। बता दें कि पंचवाहिनी में चल रहे लगभग आधा दर्जन कोयला खदान को बंद करने की कार्रवाई जिला खनन पदाधिकारी कृष्ण कुमार किस्कू के नेतृत्व में चल रहा है। इससे पहले भी इस तरह की बड़ी कार्रवाई पुलिस की ओर से लगातार की जाती रही है, जिसमें बादलपाड़ा इलाके के 6 लोगों पर प्राथमिकी भी दर्ज की गई है, लेकिन अब तक इस मामले में किसी बड़े माफिया का नाम सामने नहीं आया है। हर बार की कार्रवाई में मजदूरों पर ही कार्रवाई होती है, लेकिन वैसे व्यक्ति आज तक कानून से बचते आ रहे हैं जो बड़े पैमाने पर कोयले को खरीद कर ट्रकों में भरकर दूसरे राज्य में भेजने का काम करते हैं। फिलहाल इस कार्रवाई से इलाके में हड़कंप मचा हुआ है।
ये अवैध रूप से हमारा जो कार्यक्रम था उसके सतत प्रयास जो था वो आगे अग्रसर कार्रवाई की जा रही है क्रमवार, जो आपको पहले प्रतिवेदित किया गया था। उसके आलोक में हम अभी जो शिकारीपाड़ा अंतर्गत जो कोयला खदान है उसको हम लोग ध्वस्त करने की प्रक्रिया में हैं।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।